हिमाचल में दबाही का मौनसूर पूपते पहाद कारों का कप्रिस्तान सलकों पर सैलाब क्या आपने कारों का कप्रिस्तान देखा है? अगर नहीं तो ये देखे तस्वीरे हिमाचल की राजदानी शिमला की है जहां लेट्सलाइट की चपेट में कई कारे आ गए कार की छट तक मलवा पहुच चुका था टायर, खिरकी, दरवाजे सब किसी काम के नहीं बज़े हैं जिन कारवालों की किसमत अच्छी है वो किनारे अपनी बरबादी का अंदजार कर रही है पूरे शिमला में बारिश ने तबाही मचा रखी है सडकों पर सेलाव हैं नाले ज़र्नों में तब्दील हो चुके हैं और जन जीवन पूरी तरह से अस्थ व्यस्थ हो गया है रॉंग्टे खड़े कर देने वाली ये तस्वीरें हिमाचल के मंडी जिले की है जहां ऐसा लग रहा है कि कुद्रत ने तबाही के लिए पूरी ताकत जोग दी है ये कोई नदी नहीं बलकि मंडी की गलियां है जहां पानी का सहलाब ऐसा कि बड़ी से बड़ी चीज बहा ले जाए सड़कों पर सफर करना जान को जोखिम में डालने जैसा है तुकाने बंध हैं और लोग मजबूर हैं पानी के सिवा शहर में कुछ नहीं दिख रहा है अब देखे मंडी की ही दूसरी तस्वेर जिस जैसीवी मशीन पर राहत काम की जिम्मेदारी है उसी के तबाही देखकर हाथ पैर फूल रहे है स्तड़क आगे टूट चुकी है जिसकी मरमत का काम शुरू करने के लिए जैसीवी मशीन बुलाई गई लेकिन मशीन आगे कुछ काम कर पाती चंद सेकंड में ही फिर लंड स्लाइड शुरू हो गई और जैसीवी ड्रैवर ने गाड़ी पीछे किसकाने में ही अपनी भलाई समझी आपने क्या कारों को सहलाब में डूटकी लगाते देखा है अगर नहीं तो ये तस्वीर देखी कैसे सडकों पर स्तरपड दोडने वाली कारों ने पानी के आगे स्तरेंडर कर दिया है एक तो नहीं बलकि 50 से ज्यादा कार बेकार खड़ी है रिहायशी इलाकों में पानी भरा हुआ है